जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, अक्सर लोगों के सपने में सांप आते हैं, लेकिन आपको बता दें कुछ सांप का सपने में आना शुभ होता है तो वहीं कुछ सांप के सपने अशुभ फल देने वाले होते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि सपने में नाग या सांप को देखना शुभ होता है या अशुभ। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, रात में सोते समय कई बार हम ऐसे सपने देखते हैं जो हमें भयभीत कर जाते हैं। ये सपने भविष्य से जुड़े अच्छे और बुरे संकेतों को दर्शाते हैं। ऐसा ही एक सपना है सांप को लेकर। अगर कभी हम sapne me saap देख लेते हैं तो इसका कुछ गलत ही मतलब निकाल लेते हैं, लेकिन आपको बता दें ये बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि सांप हमें किस रूप में दिखाई दे रहा है ये जानना बेहद जरूरी है। क्योंकि कुछ सांप के सपने हमें शुभ फल देते हैं तो वहीं कुछ सांप के सपने हमें अशुभ फल देते हैं। तो चलिए जानते हैं कि किस सपने का क्या मतलब होता है। तो आपको बता दें, यदि आप सपने में किसी सांप को मारते हैं तो यह आपके लिए बेहद ही शुभ सपना होता है। इस सपने का अर्थ होता है कि भविष्य में आप अपने किसी दुश्मन पर विजय प्राप्त करने वाले हैं। इतना ही नहीं, इस सपने का मतलब यह भी होता है कि आप किसी बड़ी लड़ाई पर विजय प्राप्त कर सकते हैं या आपको किसी प्रकार का धन लाभ भी हो सकता है। यह धन आपको अपने किसी दुश्मन की वजह से भी प्राप्त हो सकता है। यदि आप सपने में सांप के दांत देखते हैं तो इसका सीधा सा मतलब यह होता है कि आपको आपका कोई मित्र या रिश्तेदार हानि पहुंचा सकता है। इसलिए आप जो भी कदम उठाएं सोच समझकर उठाएं, नहीं तो आपको इसका विपरीत परिणाम मिल सकता है। इस समय किसी को भी पैसा उधार ना दें, वरना आपका पैसा फंस सकता है। यदि आप सपने में सांप और नेवले की लड़ाई देखते हैं तो यह आपके लिए बिल्कुल भी शुभ सपना नहीं है। इस सपने के अनुसार आपको कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं, जो बिल्कुल भी आपके पक्ष में नहीं होगा। इसलिए जब आप ये सपना देखें तो कुछ समय तक सावधानी बरतें, किसी भी वाद विवाद में ना पड़ें, किसी भी समस्या को हल करने के लिए संयम से काम लें। इस समय आपको किसी दुश्मनी का सामना भी करना पड़ सकता है।
यदि आप सपने में नाग नागिन का जोड़ा देखते हैं तो आपको आपके कुल देवता के दर्शन होते हैं। इस सपने के अनुसार आप अपने घर पर उनका एक मंदिर बनवाएं जहां पूरे घर के लोग उनकी पूजा करें। अगर आपको ऐसा दिख रहा है तो जल्दी से एक मंदिर बनवाएं और वहां पर नाग नागिन की प्रतिमा लगवाएं, पूजा करें। देखना ऐसा करने से आपके घर में सुख समृद्धि का वास हो जाएगा। अगर आप सपने में भूरे रंग का नाग देखते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि भविष्य में आपके पास धन आने वाला है। और हरा रंग का सांप देखने का मतलब यह होता है कि आपकी जल्द ही नौकरी लगने वाली है। इसके अलावा सपने में यदि जहरीला सांप दिखाई दे तो इसका मतलब यह है कि आप आने वाले समय में बड़े आदमी बनने वाले हैं। सपने में सफ़ेद सांप का देखना धन लाभ का संकेत होता है और सपने में पीला सांप देखने का मतलब होता है कि आपको अपना घर छोड़ना पड़ सकता है, आपके लिए विदेश यात्रा के योग बन रहे हैं। इसके अलावा सुनहरे रंग का सांप देखना और उसके साथ कोई धर्म स्थल दिखाई दे तो इसका मतलब आपने कोई मनोकामना मांगी थी जिसमें नाग के चढ़ावे की बात कही थी जो आपने पूरी नहीं की है। अगर आपको काला नाग दिखाई देता है और उसकी आंखें बड़ी बड़ी हों और वह आपको घूर रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपके इष्ट देवता आपसे नाराज हैं। और यदि आपको लाल रंग का सांप दिखाई देता है तो इसका मतलब यह है कि आपको कोई जल्दी धोखा देने वाला है। अगर आपको सपने में दो मुंह वाला सांप दिखाई दे तो यह एक बहुत ही बुरा संदेश है। इसका मतलब यह है कि आप किसी दुर्घटना का शिकार हो सकते हैं। इसके लिए आप मंदिर में जाकर महामृत्युंजय मंत्र का पाठ करें और किसी दूर की यात्रा करने से बचें। और यदि आप सपने में पांच मुंह वाले सांप को देखते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपके ऊपर कोई बड़ी विपदा आने वाली है और आपका कोई बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। अगर आपको सपने में अजगर दिखाई दे और उसने आपके शरीर को चारों ओर से घेरा हुआ है और आपके ऊपर वह रेंग रहा है तो इस सपने का मतलब बेहद शुभ होता है। इसका मतलब यह है कि आपका भाग्य बदलने वाला है और आपको बहुत धन मिलने वाला है। और अगर आपको सपने में रंग बिरंगा यानी रंगीला सांप दिखाई दे तो आप आने वाले समय में एक बहुत बड़े आदमी बनने वाले हैं। लेकिन यह सांप बहुत ही कम लोगों को और बहुत ही भाग्यशाली लोगों को दिखाई देता है, क्योंकि यह सपना आपकी आने वाली ज़िंदगी ही बदल देगा और आपके जीवन में ढेर सारी खुशियां लाएगा और आपका घर धन धान्य से भर देगा। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।